और उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के अंदर कई नेताओं ने सदस्यता ग्रहण की है, जिसमें पूर्वांचल के दिग्गज नेताओं के साथ साथ बीजेपी विधायक खलीलाबाद दिग्विजय नारायण उर्फ जय चौबे ने बीजेपी का दामन छोड़ सपा का दामन थामा है। उनसे खास बातचीत की हमारे संवाददाता राम अनुज भट्ट ने।
लगातार उत्तर प्रदेश के अंदर समाजवादी पार्टी का कुनबा बढ़ता जा रहा है और इस बार सबसे बड़ा चौंकाने वाले बात सामने आई कि जिस तरीके से भाजपा के विधायक जय चौबे, दिग्विजय नारायण उर्फ जय चौबे ने समाजवादी पार्टी ज्वाइन की, एक बड़ा झटका है पूर्वांचल के अंदर और बीजेपी को। हमारे साथ मौजूद हैं जय चौबे, जिनसे बात करते हैं। सर, लगातार जो है उत्तर प्रदेश के अंदर बीजेपी छोड़ के लोग जा रहे हैं, आखिर क्या कारण है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का लगभग कार्यकाल इस सरकार का पूर्ण होने के आसपास है। ब्यूरोक्रेसी हावी रही, जनप्रतिनिधि उपेक्षा के शिकार हुए। ऐसे में कोई भी विधायक अपने क्षेत्र के कार्यकर्ताओं की, आम जनमानस की न तो ठीक से सेवा कर पाया और न तो क्षेत्र का सम, समुचित विकास कर पाया। हमारा जनपद संत कबीर नगर नवसृजित जनपद है। कई जनपद अपने राज्य में ऐसे हैं जहां पर छः, सात, आठ गन्ना मिले हैं। मेरे जनपद में एक ही गन्ना मिल थी, बंद पड़ी थी। हमारे यहाँ बस डिपो नहीं है, जो भी छोटे मोटे उद्योग हैं सभी बंद पड़े हैं। विधायक बनने के बाद, सरकार बनने के बाद मैंने इन तीन प्रमुख मुद्दों पर लगातार संघर्ष किया। जनपद से लेके माननीय मुख्यमंत्री जी तक कई बार मैंने बात किया, लेकिन उसके कोई सार्थक परिणाम नहीं निकले।
कोई अफसोस विधायक रहते हुए कि जो अपने क्षेत्र के लिए आप वो काम नहीं करा पाए इस सरकार से और आने वाले सरकार में उसको प्राथमिकता पर रखेंगे?
मैंने तीन महत्वपूर्ण कार्य आपको गिनाए हैं। मेरी शीर्ष प्राथमिकता में है गन्ना मिल कि अपने जनपद में, और चूंकि हमारी मुख्यालय की विधानसभा है, किसान बाहुल्य हमारी विधानसभा और जनपद है, मैं चाहूँगा कि मेरा शीर्ष स्तर पर ये प्रयास होगा प्राथमिकता पे कि अपने जनपद में एक गन्ना मिल की स्थापना मैं करा सकता पाऊँ।
धन्यवाद। तो ये थे दिग्विजय नारायण उर्फ जय चौबे, जिन्होंने साफ तौर पर बोला कि उत्तर प्रदेश की सियासत में लगातार योगी सरकार जनप्रतिनिधियों की उपेक्षा कर रही थी और उत्तर प्रदेश के अंदर खलीलाबाद की अगर बात की जाए तो खलीलाबाद के अंदर जो उद्योग धंधे थे वह भी बंद हो गए और उनको प्राथमिकता पर जब अगर सरकार बदलती है, समाजवादी पार्टी की सरकार आती है, तो प्राथमिकता में सबसे पहला मुद्दा उनका यही रहेगा कि खलीलाबाद के अंदर शुगर मिल का फिर से निर्माण कराया जाए और बंद पड़े उद्योग धंधों को चालू कराया जाए। कैमरा राजवंशी के साथ राम भट्ट, Jantantra tv, लखनऊ।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra TV app, available on Google Play and App Store. Download it now.